श्री नाज्जी गुरुजी को अलग आदेश, मा भगवती को अलग आदेश, रांची वाले भाहिरब बाबा को अलग आदेश, आप सभी को आदेश आदेश आज इस तंत्र के बारे में हम बात करने वाले हैं, इसको वनस्पती तंत्र बोलते हैं, वनस्पती तंत्र अर्थात वो तंत्र जो वनस्पती से आए, इस तंत्र में पूर्ण रूप से जो पेड़ है, उसके तने, उसका जड़, उसकी छाल का प्रयोग करके तंत्र का प्रयो लगभग इसमें जितने भी विशाय आते हैं उसमें मंत्रों का प्रयोग नहीं होता है जो मैंने पहले बताया था कि कुछ तंत्र ऐसे होते हैं जिसमें कि सामगरी यंत्र और मनोभाव से ही वो तंत्र काम करने लगता है तो मनोभाव वहां मंत्र का काम करता है तो जो वनस्प वनस्पती तंत्र है यह एक ऐसा तंत्र जिसमें मनोहाब बहुत ज़्यादा काम करता है कैसे देखो जैसे कि आपने बहुत लोगों को देखा होगा कि निम्बू मिर्च की माला टांग लेते हैं अपने दुकान के सामने लेकिन जो वनस्पती तंत्र बोलता है कि बिजनस उसमें उससे सुधार आएगा जो बुरी शक्तिया वो बाहर रहेंगे लेकिन उसका एक तरीका है क्या तरीका है तो एक निम्बू और कुछ हरी मिर्च को आपको अपने दुकान के बाहर में टांग ना होता है यह पहला है पहला चरण है इस वनस्पती तंत्र का दूसरा क्या है कि ऐसे किसी व्रिक्ष जिस पर की चमगादर रहते हो उस पेड़ का सनिवार की शाम में जाके आपको उसको आमंत्रित कर लेना है और उसके बाद उसका एक डंठल जिसमें की पत्ते लगे हो ऐसे एक डंठल को रविवार की सुर्योदय से पहले जाकर के उसको ले आना है और फिर उसको जिस आसन पर आप बैट रहे हैं उसको पत्ते की तरफ करके उसको ऐसे रख दीजिएगा और उस आसन पर आप बैट जाएगा यहां पर भी कानी खत्म नहीं होती है इसके बाद क्या है कि काला चना ले लिजेगा पूरा वाला पूरा काला चना और उसके मंत्र है भवर बीर तू चेला मेरा खोल दुकान खाकर मेरा उठे जो डंडि बिके जो माल भवर बीर सोखे नहीं जाए इस मंत्र को पढ़के 108 बार जो आपका स्टॉक है उसके उपर इसको छीट दिये जाता है जब ये तीनों प्रक्रिय आप साथ में करते हैं तो फिर दुकान में बड़ उत्री होती है आज के शीट में क्या है कि नहीं जानने के चलते एक से डिजाइन दार निमू मिट्च का जो है लोग माला बना करके अपने दुकान के सामने टांग लेते हैं आज का जो मूल विशा है यह मैंने एक्जम्पल दिया क्योंकि इससे आप सभी जुड़े होंगे लेकिन जो आज का मूल विचार है वो है कि कैसे अगर आप पर कोई ग्रह दोश चल रहा है तो उस ग्रह दोश से वनस्पती तंत्र से आप कैसे निकल सकते हैं अब ही आप जाएएगा किसी आस्ट्रलॉजर के बास तो वो चाहे तो आपको सीधर टोटका बताएगा अगर समझदार अस्ट्रलॉजर होगा तो या फिर अगर बिजनसमें होगा तो फिर वो आपको महंगे पत्तर देगा ठीक है मैंने पहले भी बोला है कि जो पत्थर होता है न वो अंतिम श्रिनी होता है इलाज का मतलब वो सरजरी हो गई किसी चीज की और किसकी सरजरी आप कर रहे हो नवग्रह की जो मैंने इतिहास बताया था नवनाथों का तो मैंने बताया था कि सबसे पहले नवग्रह आए थे फिर नवनारायन आए फिर नवनाथा है और फिर से नवनाथों का अपरा दुर्भा हुआ चार चरन में तो ये नवग्रह हैं जिनका आप इलाज करना चाह रहे हैं तो इनको प्राथना से आप जादा मना सकते हैं ना कि बल से तो अब मैं आपको बताऊंगा कि किस पेड़ के जड़ से आपके किस ग्रह का दोश मिटता है इसमें दो तरीका है एक तो होता है जिसमें कि आप किसी जड़ को धारन कर लेते हैं और फिर एक मेरू तंत्रा आता है जिसमें कि आप जड़ से सनान करते हैं जड से या फिर उसके छिलके से किसी भी चीज से अलग अलग से तो वह मैं आपको आज बताऊंगा तो अगर जिनका सूर्य खराब है ठीक है तो सूर्य खराब होने पर आप जो बैनियांट्री होता वर्क्ष जो होता है वटवरिक्ष का जड़ ले आएंगे अब उसको पहले निवेदन करते हैं किसी भी पेड़ का किसी भी अंग को आप जब लेंगे ना तंत्र के प्रयोक के लिए तो एक दिन पहले जाके निवेदन करिए कि आप मेरे साथ आए तब उसको दूसरे दिन लेने जाएए तो जड़ लेंगे वटवरिक्ष का उसको सोने के ताबीज में डाल करके पहनेंगे इसको पहनने से सूर्य का जो भी प्रभाव है दूस्ष प्रभाव है अगर अच्छा प्रभाव है तो बढ़ेगा और अगर बुरा प्रभाव है तो वो घट जाता है अगर पहन नहीं सकते हैं तो देवधारू होता है केसर है उसके बाद इलाइची है और महुआ का फूल इन सब को एक साथ आप मिला लीजिए इसको कूट लीजिए और जिस जल से आप नहाते है उसमें इसको डाल दीजिए इस जल के स्नान मात्र से आपका जो भी सूरी का प्रभाव है जो दुष प्रभाव है वो कम हो जाएगा और अगर अच्छा प्रभाव है तो वो बढ़ता है ठीक है इसके अलावा इसके साथ जो आप कर सकते हैं वो एक कौपर रिंग खरीद लीजिए उसको दूद और घी से नहा करके रविवार की सुभा में सूरी के मंत्र से एक सो आट बार अभी मंत्र करके उसको पहन लें तो ये तीन अगर आप करेंगे तो सूरी जो है वो आपका हमेसा सेटल रहेगा दूसरा ग्राव विचाराते हैं चंद्रमा पे चंद्रमा के लिए खिर्नी जो होती है खिर्नी का रूट ले आईए उसका जड़ और सफेद उन में उसको पहनना है सफेद उन में उसको बांध लीजे और उसके बाद उसको पहन लीजेगा तो चंद्रमा का दुष्ट प्रभाव जो है आपके जीवन पे कम हो जाएगा सनान के लिए जल में चान्दी अगर मोती है तो मोती शंक और पंचगवर डाले इनको पानी में डालके थोड़ी देर छोड़ दे सीप हो तो सीप भी डाल दे और उसके बाद इस पानी से सनान करें तो भी चंद्रमा का प्रभाव कम होता है चंद्रमा का प्रभाव कम करने के लिए अगर अंगूठी आपको पहननी की इक्षा है तो छोटा छोटा शंक आता है बहुत छोटा शंक आता है उस शंक का अगर आप एक अंगूठी बना ले और उसको सफेद चंदन से सनान करवा तो भी चंद्रमा में आपको चंद्रमा का किसी भी दुस्प्रवाब से आप बच जाईएगा इसके बाद कौन सा आता है मार्स मार्स के लिए अनंत मूल का जड़ लेना होगा सोने की ताबीज रहेगी और इसको लाल धागे में आपको पहना है मंगल को मंगल है ना तो मंगल को आप इसको पहनोगे तो आपको लाब होगा अनंत मूल का जड़ अगर नहीं पता होगा तो किसी जड़ विशेशग्य से जाकर के या फिर जहां प्यायर्वेदिक मेडिसन मिलती है आप पता करोगे तो आपको यह मिल जाएगा, ठीक है, मंगल का और स्नान करने के लिए आपको सूखा हुआ अद्रक, लाल चंदन और मौलसारी का जो फूल होता है, इन तीनों को जल में डाल के अगर आप स्नान कीजिएगा, मंगल का जो एफेक्ट है वो कम हो जाता है, और मंगल का एफेक्ट को कम करने के लिए, सोने की अंगुठी को धो करके, अगर आप मंगल का मंतर पहन के, पढ़ के पहने, तो भी मंगल का जो है एफेक्ट वो कम होगा, एक-एक करके सारे ग्राविचार मैं बता रहा हूँ, और इसमें अगर आप लोग सोचेंगे कि, किस पहनी है, तो जिस ग्राविचार का जो भी उंगली है वही पहनना आपको, या फिर उसके मित्र ग्रा की उंगली में आप उसको पहन सकते हैं, अब आता है बुद्ध पर, बुद्ध में विधारा का जो जड़ है, उसको निकाल करके, चांदी की तबिज में हरे रंग के धा चाहिए रखनाँ चावल और गोऊचन थोड़ा सा सोना डाल चुछ दीन चाहिए लाथा बधुंख कि अगर द्रिष्टी से आपके कुंड़ी में कुछ प्रॉब्लम है तो वो ठीक हो जाएगा अब आते हैं ब्रस्पत पर ब्रस्पत बहुत ही इंपोर्टन्ट होता है सभी जातों को कुंड़ी के लिए क्योंकि ब्रस्पत या सुक्र इसी से आपका करियर डिसाइड होता है तो ब्रस्पत अगर आपको दिकत कर रहा है तो उसके लिए एक सोने की ताबीज ले उसमें भरंगी या फिर केले का जड़ देगो केला का जड़ ज्यादर प्रभाबी होगा और आसानी से मिलता है तो सोने की ताबीज में केला का जड़ लीजे और उसको पीले दागे में ब्रस्पति वार को अपने कले में अगर आप पहनते हैं तो आपको जो ब्रस्पत है उसका ब्रस्पती का जो दुश प्रभाव है उससे आप बाहर निकल सकते हैं और ब्रस्पती को शांत करने के लिए मध्यंती या मुलेठी सफेद सर्सो और मालती का फूल इन चारों चीजों को जल में डालिये और उस जल से नाहिए तो ब्रस्पत जो है वो शांत होता है ब्रस्पति ग्रह चांदी का एक अंगुठी ब्रस्पति वार को उसको अच्छ से स्नान करा करके ब्रस्पत का मंत्र पढ़के ब्रस्पति ग्रह का मंत्र पढ़के और उसके बाद उसको पहनने से भी ब्रस्पत का जो दुष्प्रवाव है वो शांत होता है अब आता है शुक्र पर शुक्र बड़ा महत्वपूर्ण होता है जो तंत्र और जो तंत्र मंत स्टाइल से जो भी डील करते हैं उनके लिए शुक्र को बस में रखना बहुत जरूरी होता है सरपंखा का जड़ ले करके और उसको सोने की ताबीज में शुक्रवार को पहनना चाहिए सफेद धागे में ऐसा करने से अगर शुक्र प्रभाव सही नहीं दे रहे हैं तो शुक्र ग्रह का प्रभाव जो है वो जीवल पर सही हो जाता है ठीक है इसके अलावा अगर शुक्र का प्रभाव और थोड़ा मतला अपने लिए अनुकूल करना है तो जल में इलाइची केसर ठीक है बाहेदा डाल करके और हरत को डालिए ये सब आपको अयुर्वेद की दुगाल में मिल जाएगा ये सब मिला करके उस जल से स्नान कीजिए तो भी शुक्र का अगर दूष प्रभाव है या फिर सपोर्ट नहीं कर रहे है तो वह आपको सपोर्ट करने लगेंगे शुक्र के लिए अगर अंगूठी पहननी है तो प्लाटेनियम के अंगूठी को गाय के दूद और मधू में मिला करके उसके बाद अभी मंत्रित करके शुक्रवार को पहनियेगा तो आपको शुक्र ग्रह का प्रभाव अच्छा मिलने लगेगा इसके बाद आता है शनी पे शनी के लिए बिच्चु का जड़ शनीवार को लीजे और काले धागे में उसको पहनना है और इसको शीशे का तावीज बनवाना होगा थोड़ा रह तो उसमें जो अश्ट धातु आते जो पंज धातु तो उसमें शीशा जो क्लेरिफाइड मरकर ही उसको बोलते है उसका तावीज मिलता है उसको ही आप लोगों को यूज करना है अच्छा अगर शनी का प्रभाव को और कम करना तो मैंने पहले ही बताया है कि शनी रहु के इन तीनों का प्रभाव् कम काली और बहरKO के पूजा से होता है। तो इन तीनों ग्रहों का प्राव आप पे नहीं रहेगा। कारण यह कि शनी के आराध्यय डेव कालखेरु है। लेकिन अगर इनका प्रभाव आपको ठोड़ा अपने जीवन में कम करना तो, तो एक तरीका और है कि आप लोहे का चेन अपने राइट पाउ में, जैसे औरते पायल पहनती है, वैसे एक लोहे का चेन पहनें, या दोनों अंगुठे में लोहे का आप अंगुठा पहनें, पैर के अंगुठे में, ठीक है अगर सनान करना है मेरू तंतर के हिसाब से तो काला सरसो और काला सरसो के साथ सूर्मा लोध इन दोनों चीज़ों को जल में मिलाए नागर मोथा मिलता है उसको मिलाए इन तीन चीज़ को मिला करके इसके जल से नहिएगा तो शनी का प्रभाव जो है जीवन में वो कम हो जाएगा शनी के लिए कौन से अंगुठी तो वही शीशे के अंगुठी पहनी जाती है शनी वार को उसको गई के दूद में डाल के शनी का मंदर पढ़िए और उसके अदूस को पहन लिजिए अब आता है राहू पे अगर राहू आपके जीवन में खलल डाल रहा है तो सफेज चंदन का जड़ दीजे और उसको नीले रंग के धागे में लोहे की ताबीज में आपको पहनना है तो उससे क्या है कि राहू का प्रभाव बिलकुल ही कम हो जाता है और अगर स्नान मेरू तंत्र से कम करना है तो लोबान जल में डालिए और गंडूची डालिए तागर डालिए इसको जल में डालिए सरसो का पत्ता मिले उसको जल में डालिए और इस जल से नाहिएगा तो राहू का जो प्रभाव है वो कम हो जाएगा केतु के लिए असागंध होता है एक जड़, उसके जड़ को लेना होता है और ब्लू धागे में इसको चांदी की तावीज में ब्रस्पतिवार को पहना जाता है, तो उससे केतु का प्रभाव जीवन में कम हो जाता है, केतु के प्रभाव को कम करने के लिए अगर सनान करना है आपको, तो सहदेई का जड़ ले लिजे, लोबान ले लिजे ठीक है, और हिंजोत लीजे, इसको जल में डालिए और इस जल से सनान कीजेगा, तो केतु का प्रभाव कम आप पे पड़ेगा, राहु के लिए लोहे की पहने जाती है कि ये घ Deputy को एंगूठी और मंगल को दूद में ऐसे दो करके और पहन लिजेगा प्रभावकें जीवन में कम होता है, देखें ब्रहफ eta जोति जो है, जो रहाद चोतिश्वरदी, ये किताब है, इसमें बताया गया है कि अगर आपका सूरी खրाब है, तो सोने की अंगूटी, चान्दी की अंगूठी नहीं पहन सकते हैं अप प्लाटिनम और कॉपर के पहन सकते हैं चंद्रमा खराब है तो चांदी की अंगूठी पहनेंगे अगर आपका मंगल खराब है तो लाल कॉपर का रिंग पहन सकते हैं अगर आपका मरकरी खराब है तो ब्रास रिंग पहन सकते हैं जूपि सेटन के लिए लोहे का रिंग होता है राहू के लिए टिन वहू के लिए होता है वह के लिए ॐक चारीय होगा और उसको हटाने के लिए बहुत ही सरल उपाए देखो इसमें क्या है कि आपको ना लाखो रुपय पर रती खर्च करना होगा सोने पे और ना महंगे महंगे आपको आपशन पहनने होंगे देखो आप अगर किसी के बाएज आगा कि मेरा शुक्र मजबूत कर दो तो वो आपको बोलेगा कम से कम एक ला सब्सक्राइटिक आएगा वो लाखो में आता है आप सस्ते पत्थर पहनोंगे तो आपको उपाई वो सस्ता देगा लेकिन अगर वानी जतनते से उपाई करते हो तो उत्तम से उत्तम पत्थर का जो है वो फल यह जो सुनने में बहुत आसान लगा होगा कि इसका जड़ ऐस बनाऊंगा जिसमें मैं रत्नों के बारे मैं आपको बताऊंगा तंत्र के हिसाब से रत्न का प्रेयोग और जोतिश शास्त्र के हिसाब से रत्न का प्रेयोग थोड़ा भिन्न है तो उस पर मैं आपको आगे वीडियो बना के दूँगा आज के लिए इतना ही नवग्रह जिनको साधना शाभिर में अभी आना है वो साधना शीगर में आ सकते हैं फेक्तेक्शान करना शेक्तुरी में बाद कळियों जिनको मुझसर डारीक्ट करना है पार जूश्टा इसको लिपना है संवेक्र हिस spinning 4ा एक्यों आप मुझे कयँकल कर सकते हैं कर दो कर दो